Hello friends, welcome to learn services, this is RamSoni. आज हम डिस्कस करेंगे लिडार टेक्नोलॉजी के बारे में, ये कैसे काम करता है इसके बारे में जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन को। वेल, देखिए लिडार टेक्नोलॉजी की हम बात करें तो इसको सिंपल से बोलते हैं light detection and ranging. LiDAR को हम फुल फॉर्म बोलते हैं लाइट डिटेक्शन रेंजिंग। तो इसमें लाइट का इस्तेमाल किया जाता है डिटेक्शन और रेंजिंग के लिए। याद रखिएगा जो राडार है, आप राडार से ऑलरेडी परिचित हैं, राडार को बोलते हैं रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग। बस डिफरेंस ये है कि उसमें रेडियो वेव का इस्तेमाल करते हैं, यहाँ पर लाइट का इस्तेमाल करते हैं, यही एक मेजर डिफरेंस है। नाउ ये क्यों चर्चा में आ गया? राइट नाउ हम लोग एसओयू, एसओयू मतलब जो स्टैचू ऑफ यूनिटी के आसपास का एरिया है, उसमें हम लोग प्रॉपर तरीके से चाहते हैं कि ड्रोन बेस्ड एक एरियल लिडार हो, जिसके चलते हम लोग प्रॉपर आसपास की जो एरिया है उसकी प्रॉपर ही मैपिंग कर पाएँ। और यदि मैपिंग कर पाएंगे तो डेफिनेटली ये काफ़ी बड़ा एडवांटेज हमें देगा और हमें पता भी चल पाएगा कि बेसिकली यहाँ पे आसपास है क्या चीज़ें। इसके चलते जो लेजर प्रिसीजन है, इसे लेजर प्रिसीजन ही बोलते हैं, लाइट जो वेव्स होती है वो लेजर प्रिसीजन में काफ़ी एग्जैक्ट कंटूर्स, मतलब जो आसपास का जो एरिया है उसका जो एग्जैक्टनेस काफ़ी ज़्यादा मिल जाती है। मतलब इससे क्या पता चलता है, जो भी आसपास कोई बिल्डिंग है उसका एग्जैक्ट लोकेशन पता चल जाता है। और साथ में ना सिर्फ लोकेशन पता चलता है बल्कि उसका जो फिगर है, यदि आप राडार की बात करें, राडार में हल्का सा ब्लर इमेज आता है, लेकिन यदि हम बात करें लिडार की बात करें जहां पे लाइट डिटेक्शन रेंजिंग का इस्तेमाल किया जाता है, वहां पे जो इमेज है वो काफ़ी क्रिस्टल क्लियर नजर आता है। तो कहीं ना कहीं ये वहां पे काफ़ी बड़ा बेनिफिट देगा। नाउ इसके बाद यदि हम बात करें लिडार टेक्नोलॉजी बेसिकली क्या है, तो इसकी बात करें तो ये एक रिमोट सेंसिंग मेथड है जिसके अंतर्गत हम लाइट वेव को इस्तेमाल करते हैं। तो सिंपल सी बात है, जैसे राडार में आप इस्तेमाल करते हो रेडियो वेव्स, वैसे यहाँ पे इस्तेमाल करते हो आप लाइट वेव्स। अब देखा जाए तो यहाँ पे जो डेटा है उसको हम रिकॉर्ड करेंगे। रिकॉर्ड करने के लिए हम क्या इस्तेमाल करेंगे, एयरबोर्न सिस्टम, मतलब जो हमारे जो अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स हैं उनको इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना, इस तरह से ड्रोन इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसका इस्तेमाल करके हम लोग थ्री डायमेंशनल इंफॉर्मेशन गेदर करके आसपास के लोकेशन का पता लगा सकते हैं कि कौन सा ऑब्जेक्ट कहां पर लोकेटेड है। तो कहीं ना कहीं इससे हमें असेस करने में आसानी होगी कि आसपास की चीजें क्या है। नाउ क्वेश्चन बनता है लिडार कौन सी टेक्नोलॉजी पे काम करता है, कैसे काम करता है। तो याद रखिएगा यहां पर ये लेजर जो लाइट होती है इसको एक ऑब्जेक्ट पे ड्रॉप करता है। जैसे आप यदि पिक्चर को देखेंगे, look at this one, just one second, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लिडार टेक्नोलॉजी में ये जो लेजर रेज है ये एक ऑब्जेक्ट में ड्रॉप कर रहा है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर बिल्डिंग है, इसमें ड्रॉप किया जा रहा है। तो एरियल सेंसर जब यहाँ पे ड्रॉप करता है तो इससे रिफ्लेक्शन जो मिलता है इस डेटा को कलेक्ट करके पता लगाया जाता है कि यहाँ पर कौन सा ऑब्जेक्ट है। तो याद रखिएगा यहाँ पर ये पहले ऑब्जेक्ट में कुछ लेजर रेज जो है ड्रॉप करता है और उसके बाद में उसको कैलकुलेट करता है कि वो जो लेजर रेज है वो रिटर्न करती है, वो कितने टाइम में रिटर्न कर रही है, और इसके चलते वो उस ऑब्जेक्ट का जो सेफ है उसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं। अब देखा जाए तो यहाँ पे स्पीड और जो टाइम है उसको यहाँ पे एक प्रकार से मेजर किया जाता है। अब देखिए लुक एट दिस वन, ये इसलिए क्रिस्टल क्लियर इंफॉर्मेशन दे पाता है लिडार क्योंकि यहाँ पर जो लाइट वेव्स है उसकी जो स्पीड होती है बहुत ज़्यादा होती है। आपको पता होना चाहिए थ्री लाख मीटर पर सेकेंड की स्पीड से Three sorry three into ten power eight metre per second की स्पीड से लाइट ट्रेवल करती है। तो कहीं ना कहीं ये बहुत ही ज़्यादा स्पीड ट्रेवल करती है, इसलिए किसी भी ऑब्जेक्ट को, यदि कोई ऑब्जेक्ट आसपास से गुजर भी रहा है तो उसका एग्जैक्ट लोकेशन, डिस्टेंस और साथ में उसका शेप आइडेंटिफाई करना लिडार टेक्नोलॉजी के थ्रू बहुत ही आसान हो जाता है। अब लिडार इंस्ट्रूमेंट में देखा है तो इसमें लेजर है, स्कैनर है, साथ में स्पेशलाइज्ड जो जीपीएस रिसीवर हैं इनका भी इस्तेमाल किया जाएगा, एयरप्लेन है, हेलीकॉप्टर है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि इनको हम प्रॉपर तरीके से असेस कर सकते हैं। प्रॉपर जो बड़ी बड़ी एरियाज हैं उसको पता लगाने के लिए कि कौन सा ऑब्जेक्ट कहाँ पे है, उसका एग्जैक्ट फिगर। देखिए लिडार और लेजर में बड़ा डिफरेंस है, लिडार और राडार में ही मेजर डिफरेंस है कि लिडार में यदि कोई मान लीजिए ऑब्जेक्ट है, मान लीजिए यहाँ पर इस तरह से स्क्वायर शेप ऑब्जेक्ट है, तो इसका यदि फाइंड आउट करना है तो लिडार में exactly light detection and ranging में एग्जैक्ट शेप नजर आएगा, लेकिन वही राडार में देखा है तो वो हल्का हल्का ब्लर नजर आएगा। तो ये बेसिकली इसमें बड़ा डिफरेंस होता है। तो उस हिसाब से देखा है तो लिडार कहीं ना कहीं थोड़ा अच्छा है। नाउ यहां पे कंसर्न क्रिएट होता है यदि हम सारे एंगल को देखें कि मान लीजिए ऑब्जेक्ट का डिटेक्शन कैसे होता है, तो याद रखिएगा लिडार में काफी हाई रेजोल्यूशन में मिल जाता है। क्लासिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे इतना अच्छा नहीं रहता, लेकिन यदि हम बात करें रॉ डेटा को, यदि हम उसकी डेंसिटी देखें कितनी अच्छी होती है, तो याद रखिएगा यहाँ पे लिडार में काफी हाई डेंसिटी होती है। इसके अलावा वेलोसिटी मेजरमेंट तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाता है, क्योंकि हर जगह इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं होता। लेकिन नाइट विजन की बात करें तो यहाँ पर लिडार जो है बहुत ही बढ़िया तरीके से परफॉर्मेंस करता है। हाँ, इसका एज ऑफ now देखा तो कॉस्ट कहीं ना कहीं थोड़ा हाई है एज कंपेयर टू राडार, तो यही एक बड़ा कंसर्न होता है। हालांकि हमारी सरकार ने इसको स्टार्ट किया है, यदि आने वाले कल में हम इसको लगातार इस्तेमाल करेंगे तो हो सकता है ऐसी पॉसिबिलिटी है कि लिडार टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम लोग जो, जो टेक्नोलॉजी की जो कॉस्ट है उसको कहीं ना कहीं कम कर पाएं। Let's hope for the best. अब इस पिक्चर में आप देख सकते हैं सारी चीजें यहाँ पे लिखी हुई है। एरियल सेंसर जो है यहाँ पर डेटा कलेक्ट करेगा, यहाँ पे ये पूरी अपनी, अ, जो रेज है इसको ड्रॉप करेंगे। रेज ड्रॉप करने के बाद में कितने टाइम से वहां पे रिफ्लेक्ट होता है, वापस से आता है, उसको प-, हम लोग असेस करेंगे। उससे हम उस ऑब्जेक्ट का एग्जैक्ट लोकेशन और साथ में उस ऑब्जेक्ट का जो सेफ है, जैसे मान लीजिए घर का क्या सेफ है, इसको हम फाइनली आइडेंटिफाई कर पाएंगे। तो कहीं ना कहीं काफी इंपॉर्टेंट है और सारी चीज इसमें लिखी है। जैसे यहाँ पे आईएमयू की बात करें, इनर्शियल मेजरमेंट यूनिट की बात करें, तो ये मेजर करेगा अल्टीट्यूड, मतलब कितनी ऊंचाई पे है, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। ग्राउंड जीपीएस ऑलरेडी हम लगा के रखेंगे यहाँ पे, इसके चलते हमें चीजों को लोकेट करने में आसानी होगी। ये रहा लिडार टेक्नोलॉजी के बारे में। यदि आपके पास कोई क्वेश्चन रहेंगे तो आप नीचे कमेंट करके जरूर पूछें। वीडियो कैसा, कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइए और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर आप लोगों से डिस्कशन में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।